हाई फ्रेंच नमस्ते मॉम्समाजिक फुड माई आरलाई स्वागत्छ यदि हजर हर ले हाम्रो चैनल लाई सब्स्क्राइब गाननों भाई को चाहिना वने प्लीज सब्सक्राइब गरी दिनुहला रनाया नया रेसिपी को नोटिफिकेशन पाऊनों को लागी यो ब्याल यो पान मा मैले आधा कप जती तेल राखे रह एवटा कैप्सिकम लाई स्क्राइब बनाया रेसरी काठे रेलाई फ्राइब गरना जान देचु तेल बने आमले फ्राइब गरना को लाई अलिकी बढ़ी आलनों पास अरु गेला बंदा रह यो कैप्सिकम लाई माईले गु यह पान मा मैले यो एक प्याज लाई मीडियम साइज को प्याज लाई एस्थी स्क्वार सेप मा बनाया रा काठे रा फ्हेरी एलाई पनी माले इसरी ने फ्राइब गरना जान देचु अलका फ्राइब गरने रह एला गुल्डन ब्राउन बहाई पासि यह निकालने इत्ति इत्ति को फ्राइब गर शुरे निकाल छो तेश्पची माले यो बचे को तेल ला अरको प्याज मा खनाई दिये रह एसमा एक ठुलो चम चा तेल पनी माले आड गरे अब हामी ले एसमा चार पांच उड़ा जाती लसुन लाई मशीन बनायर काठे रह आड गरे रह मेड चिल्ली शॉस लाइ आड गरे एसको वीडियो माले दिस्क्रिप्शन बॉक्स माइसको लिंक राख देको छु रह याहां माईले दिर चम चा जाती दिर ठुलो चम चा जाती ट्माटो केचब राखे रह यो राखी शागे बचे माले येलाई एक्षिन राम्रे संग चल मैले नून स्वादानुसार राखें तपना इपना स्वादानुसार नून राखनो अला राखें आदासानो चम्चा मैले मरीच बनी राखें राखें अगुए अभाएलाई मैड ठूलो आगो बनाए एक्षिन मद उल्तर फ्राइयी गरेंगा इप्राइगो बाद हाव ग्यास पनी बंदा गर दीन छू तो यहां नुस्थ हेरता पनी कस्तमिठो देखे को चाली किती धनिया पनी एसमा आड गर दीनु श्वाद को लागी रहेला मिक्स कनू रा तपाइरेने एसरी ने बनाए राखनो फ्यामली और समय खानू अला रभवर कस्त भयो बने रहा मिला कमेंट पनी गरेरा बताऊनू अला आई तसाथ ही अरू अम्रोद चानल ला माय गरी दिनु भैको मा धन्ने बाद थैंक्यू